NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश हैं। हम बातचीत करेंगे Ajit Doval का जो अभी स्पीच आया, जिसमें उन्होंने कहा 10 साल की स्थायी और मज़बूत सरकार चाहिए, और ये भी कहा कि जो कहते हैं कि यूनाइटेड फ्रंट सरकार हो, इस तरह के सरकार नहीं होनी चाहिए, कोalition सरकार नहीं चाहिए। ये पहली बार एनएसए जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल फिगर है के हिसाब से वो राज सरासर राजनीति में इस अपना इस तरह के मंतव्य रख रहे हैं।
देखिए, टेक्निकली अगर देखा जाए तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की जो पोस्ट है, का जो पद है, वो सरकारी पद है और नियमतः अगर सरकारी बंधनों को देखा जाए, उसकी शर्तों को देखा जाए, तो उनको स्ट्रेटजी पर बात करनी चाहिए, डिफेंस पर बात करनी चाहिए, सिक्योरिटी पर बात करनी चाहिए, डिप्लोमेसी के वे पहलू जो डिफेंस से जुड़े हैं, सिक्योरिटी, इंटरनल सिक्योरिटी से जुड़े हैं, उन पर बात करनी चाहिए। बहरहाल, चूँकि वो बहुत पुराने संघ के बौद्धिक हैं, जब वो भारत सरकार की सेवा में थे तब भी उनको माना जाता था जो मीडिया में या बाहर की सर्किल में कि वो संघ से काफ़ी नज़दीकी हैं, और यही कारण है कि उन्होंने विवेकानंद फाउंडेशन के वो संस्थापक भी माने गए और रहे। आ, तो हम थोड़ी देर के लिए मान कर चलते हैं कि हम उन पर वो सवाल नहीं उठाते कि आ, वो क्यों ना बोलें, बोलें वो जो चाहे वो बोलें, उनकी सरकार है, वो थिंक टैंक हैं, न केवल वो एक सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं बल्कि इस सरकार के काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। हम उस लिहाज से देखते हैं थोड़ी देर के लिए, और वो कह रहे हैं, सवाल यह क्या कह रहे हैं वो। हम उनको अगर संघ और भारतीय जनता पार्टी के नज़दीकी विचारक या थिंक टैंक के रूप में देखकर बोलें तो जो वो बोल रहे हैं वो उनकी पार्टी और उनकी विचारधारा की ये राय पहले से नहीं रही है। इसका मतलब इसमें शिफ्ट है, इसमें बदलाव है। जिन deen dayal upadhyay को इन दिनों वो ब्रांडिंग जिनकी करने में लगे हुए हैं कि देश के बहुत बड़े पॉलिटिकल थिंकर थे, वो deen dayal upadhyay ने अपनी पूरी सियासत 69, 67, 69 से लेकर के और बाद के दिनों में उन्होंने हमेशा मोर्चेबंदी की राजनीति करनी चाहिए। उन्होंने बिहार में, उत्तर प्रदेश में ऐसे बहुत सारे प्रयोग करने चाहे, कुछ एक में सफल भी हुए। तो शुरू के दिनों में जनसंघ ने खोज खोज कर समाजवादी जो गुट थे, सोशलिस्ट पार्टियां, उनके साथ गठबंधन वो करने में जुटी रही।
तो कमजोर थे, बहुमत नहीं थी, बहुमत मिलने की संभावना नहीं थी, तब तो वो चाहते थे कि कोalition सरकार हो, साझा सरकार हो।
तो गठ एग्जैक्टली एग्जैक्टली ठीक, बिल्कुल। तो ये गठबंधन की महिमा तब गाते थे। अच्छा, दूसरे इनके जो सबसे बड़े नेता रहे अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी ने तो संसद से लेकर सड़क तक हर जगह गठबंधन की महिमा गाई। गठबंधन क्या, ये तो एक तरह से विलय के भी लिए पक्ष में तैयार हो गए और जब जनता पार्टी बनी तो उसमें विलय कर लिया जनसंघ का, वो भी कहते हैं कि एक टैक्टिकल मूव था। तो जो लोग जिनका अतीत ही गठबंधन से और यहाँ तक कि विलय से जुड़ा हुआ है, वो आज कह रहे हैं कि नहीं, हम तो एक तरफा सरकार चाहते हैं, एक पार्टी की सरकार चाहते हैं। ये तो बात इंदिरा गांधी के जमाने की कर रहे हैं और इंदिरा गांधी की भाषा बोल रहे हैं। जब श्रीमती इंदिरा गांधी को सारे देश की अपोजिशन पार्टियाँ कहती थीं कि वो निरंकुश होती जा रही हैं। दूसरी बात ये बार बार कह रहे हैं प्रचंड बहुमत वाली सरकार, यानी बहुत मज़बूत सरकार चाहिए। तो हमारे देश में दो तीन सरकारें बहुत मज़बूत सरकारें रही हैं प्रचंड बहुमत की। हम शुरू के दौर की बात छोड़ देते हैं क्योंकि तब आज़ादी के बाद भारत निर्माण के सपने थे, उसमें हर तरह के लोग पार्टिसिपेंट थे, वामपंथी, सोशलिस्ट, राइट विंगर्स और सेंट्रिस्ट, जब नेहरू की सरकार थी शुरू के दौर में। लेकिन बाद में देखें तो इंदिरा गांधी को प्रचंड बहुमत मिला और दूसरा जो प्रचंड बहुमत मिला राजीव गांधी जी को मिला। क्या हुआ दोनों में? एक का जो हश्र हुआ इमरजेंसी में।
चार साल में बहुत बहुमत वाली सरकार सड़कों पे कमज़ोर पड़ गई और आम जनता के राय में ये कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आने लगे।
जी। जी। Exactly exactly. और देखिए अब ये तीसरी प्रचंड बहुमत वाली सरकार है, इसका क्या हाल है?
राजीव गांधी राजीव गांधी की सरकार कह रहे हैं, उसका भी वही हसर हुआ था।
वही हसर हुआ। इस सरकार का देख लीजिए, मोदी सरकार का क्या हसर है।
इसका तो प्रचंड बहुमत कभी नहीं मिला, इनको तो जो फिगर्स है,
हाँ, उस उतना बहुमत तो नहीं मिला कम से कम। तो मुझे लगता है कि ये जो कह रहे हैं, ये आ, इनकी जो आ, सोच है उसमें एक शिफ्ट है और ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरह से हम 10 साल पावर में रहें, लेकिन उसके लिए आपको जनादेश लेना पड़ेगा जनता का। आप बार बार जनता को इग्नोर क्यों कर रहे हैं?
तो ये तो जनादेश की कैंपेन से शुरू किया ना, इसको तो एक हिसाब से कैंपेन स्पीच मान सकते हैं कि अगले लोकसभा के इलेक्शन के लिए इन्होंने कैंपेन शुरू किया डोभाल साहब ने।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि वो एक कैंपेन है और उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो के फोरम का आ, मैं समझता हूँ कि ये अच्छा इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि दूसरों के लिए नज़ीर नहीं पेश करनी चाहिए, इतनी ख़राब नज़ीर। आप ऑल इंडिया रेडियो के एक मेमोरियल लेक्चर में बोल रहे हैं, आपको एकेडमिक ढंग से बोलना चाहिए था। आप विद्वान आदमी हैं, आप भारतीय पुलिस सेवा के टॉप अधिकारी रहे हैं, आप स्ट्रेटजी और डिफेंस पर बात करते, ज़्यादा बेहतर ढंग से आप बात करते। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये था कि हम जो क्राइसिस इस समय खड़ी हो गई है देश में, अब सीबीआई के इशू को लेकर, डिफेंस के इशू को लेकर, रफाल के इशू को लेकर इतने सारे इशूज हैं, तो उनको लगा होगा कि हम पॉलिटिकल थोड़ा इंटर एक हस्तक्षेप करें जिससे कि हमारे हमारे लोग जो हैं उनको राहत मिले या उनको अच्छा लगे। सुनाने के लिए भी होता है कि
एक और एक क्या कहते हैं, दृष्टि क्या कहे इसको कि जो मुद्दे इस वक्त आम जनता के नज़र में है उससे हटकर कुछ ऐसे मुद्दा बनाए जिसके आधार पे आम जनता की राय ली जा सकती है चुनाव में।
हाँ।
और इसके लिए प्रचंड बहुमत किस लिए? एक तो उन्होंने कहा कि अप्रिय मेजर्स लेना है, और अप्रिय मेजर्स सबसे बड़ा तो डीमोनेटाइजेशन रहा, इसके बाद जीएसटी जो सबको टच नहीं करता है, तो ये दो अप्रिय मेजर्स रहे हैं और उसका फल बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा है किसी भी तरह।
हाँ।
ब्लैक मनी ख़त्म नहीं हुआ, आपका टैक्स उस हिसाब से बढ़ा नहीं है, आपका इकोनॉमिक एक्टिविटी का डामाडोल है इस वक्त। तो इसलिए क्या लगता है कि फिर अप्रियता बढ़ रही है, इसलिए अप्रिय सरकार होनी चाहिए बात कर रहे हैं?
प्रवीण, बहुत महत्वपूर्ण बात आप उठा रहे हैं। देखिए, इन्होंने अपने भाषण में ये भी मुद्दा उठाया कि हमें एक भारत को एक ऐसी सरकार चाहिए जो कठोर फैसले ले सके, जो अनपॉपुलर भी क्यों ना हो, यानी अलोकप्रिय भी क्यों ना हो। तो आज की तारीख में अगर देखा जाए तो मौजूदा सरकार ने जो सबसे अलोकप्रिय फैसला किया, मैं तो समझता हूं कि जीएसटी से भी ज़्यादा अलोकप्रिय, वो सवाल है नोटबंदी का। नोटबंदी चूंकि सबको उसने प्रभावित किया और सबसे अधिक प्रभावित उसने किया साधारण आदमी को, जो दुकानदार है, जो छोटा व्यवसायी है, जो आम आदमी है, जो नौकरी पेशा है, जो किसान है, सबको उसने प्रभावित किया। आज तक भारत का एक भी ऐसा बड़ा अर्थशास्त्री नहीं है, चाहे वो देश के अंदर रहता हो या विदेश का। यहाँ तक कि विदेशी अर्थशास्त्री जो भारत पर नज़र रखते हैं, उनमें किसी ऐसे बड़े अर्थशास्त्री ने, जिसका पूरी दुनिया में नाम हो, उसने नोटबंदी को सही कदम नहीं ठहराया। और अब तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो आंकड़े आ चुके, उनसे भी साबित होता है कि ये विध्वंसकारी कदम था, ये व्यर्थ ही नहीं, ये विध्वंसकारी था। और किसी कीमत पर नहीं माना जा सकता कि नोटबंदी का जो पर्पज बताया गया, पहले उन्होंने क्या नोटबंदी का पर्पज बताया, कुछ और बताया, फिर क्या कहा कि डिजिटल इंडिया, पहले कहा काला धन खत्म करेंगे, दूसरा कहा डिजिटल इंडिया। डिजिटल इंडिया में क्या हो रहा है आप बताइए। तो आप तो हमसे, मैंने इन चीज़ों पर ज़्यादा वैज्ञानिक ढंग से चीज़ों को जानते हैं
कैश इस वक्त इकोनॉमी में ज़्यादा है पहले से, ये रिजर्व बैंक का आंकड़ा है।
पहले से, ये भी आंकड़ा आ चुका है जी। तो मेरा, मुझे ऐसा लगता है कि जब ये कठोर फैसले लेने वाली सरकार की बात करते हैं तो इनके दिमाग में यही है कि हम कारपोरेट के पक्ष के जो फैसले हैं, जो अभी सरकार को कठोर फैसले लग रहे हैं, उनके बारे में बताएं कि यही बेहतर फैसले हैं और इससे आपको आगे फायदा होगा। क्योंकि अपने भाषण में वो ये कहते हैं कि लोगों को लग सकता है कि ये फैसले उचित नहीं हैं, लेकिन बाद में फायदा उनको होगा। ये कैसे? इसका एक ज़माने में बहुत पुरानी थ्योरी चली थी, ट्रिकल डाउन थ्योरी। ये वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ के जो बड़े स्ट्रेटजिस्ट थे डेवलपमेंट के, वो बताते थे भारत को, बांग्लादेश, पाकिस्तान जैसे देशों को कि भाई ऊपर से अगर समृद्धि आएगी तो नीचे टपकेगी। उसका उसका धज्जियाँ उड़ गई भारत के डेवलपमेंट।
उर्मिलेश, इस पे और एक चीज़ है, ये कहा जाता था बाद में इस पे फ़ायदा होगा।
फ़ायदा होगा।
और लॉर्ड कीन्स, जिनको आप जानते हैं कि बहुत बड़ा विद्वान रहे, उनका कहना था बाद में तो सब हम मर चुके होंगे, in the long run we are all dead.
या या या। <laughs>
तो ये जो कहना है, अप्रिय घोषणा जो है, आप जो कह रहे हैं कॉरपोरेट के पक्ष में, पर उसको अप्रियता को एक इलेक्टोरल क्या कहते हैं, एक बेनिफिट के तौर पे डोभाल साहब पेश करना चाहते।
एग्जैक्टली
अगर अप्रिय है क्योंकि ये कठोर सरकार है और वो कहते हैं ना कि कड़ुआ दवाई पिलानी चाहिए मरीज को, इसीलिए आपको कड़ुआ दवाई पिला रहे हैं।
बिल्कुल।
ये इस तरह से वो उसका अप्रियता को पेश करना चाहते हैं एज एन इलेक्टोरल बेनिफिट। ये नहीं लग रहा आपको?
नहीं, बिल्कुल ये लग रहा है, लेकिन जनता उसको ग्रहण करने को तैयार नहीं है क्योंकि वो इतने कड़वे स्वाद इनके चख चुकी है। अब आप देखिए नीचे से ऊपर तक देश में, आप केरला को देख लीजिए, आप कश्मीर को देख लीजिए, जहां जहां ये कदम उठा रहे हैं वो सारे के सारे कदम समाज विरोधी हैं। सबरीमाला, सबरीमाला को लेकर जो इन लोगों ने कदम जिस तरह से किया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की वर्डिक्ट आई, उस वर्डिक्ट के खिलाफ खड़े हैं। आप कश्मीर को देख लीजिए, इन्हीं के प्रधानमंत्री एक जमाने में वाजपेयी जी थे, उनसे पहले उसके बाद मनमोहन सिंह की सरकार आई। आप पसंद करें ना पसंद करें, हम करें ना करें, लेकिन ये बात सही है कि कश्मीर में हालात 2002 के बाद बेहतर हुए, चीज़ें पटरी पर आने लगी। आज क्या हालत है, जो चीज़ें पटरी पर आई थी यूपीए टू यूपीए वन के दौरान, उनको भी डिरेल कर दिया। आप जहां भी जाइए वहां डिस्टेबलाइज करना, समाज में हिंसा पैदा करना, विघटन पैदा करना, ये काम अगर कठोर फैसला है जो भारत की जनता को बाद में फ़ायदा पहुंचाएगा, तो ऐसे कठोर फैसले को जनता कैसे मानेगी। और एक बात और मैं प्रवीण कहना चाहता हूं जोर देकर, क्योंकि हमारे देश के मीडिया में, मध्य वर्ग में भी, यहाँ तक कि बड़े अच्छे अच्छे एकेडमिशियन में भी ये बात दिमाग में बैठा दी गई है कि गठबंधन की सरकारें बहुत बुरी सरकारें होती हैं, खिचड़ी सरकारें होती हैं। ये अलग बात है कि खिचड़ी जो शब्द लिया गया है वो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से खिचड़ी बहुत ही बढ़िया खाना माना जाता है। यहाँ तक कि जो बड़े-बड़े भोजन विशेषज्ञ हैं वो भी कहते हैं खिचड़ी बहुत ही सुस्वाद चीज़ है और ताकत देने वाली है,
मैंने मरीज को कड़वे दवाई से खिचड़ी ज़्यादा बेहतर चीज।
ज़्यादा बेहतर है। तो लेकिन गठबंधन सरकारों के अगर आप दौर को देखें तो केंद्र से लेकर राज्य तक अगर आप एक तुलना करें, शुरू के दौर में भारत में केरला की स्थिति इतनी खराब थी कि विवेकानंद जब बहुत पहले आए थे उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध के आसपास या पूर्वार्ध में, तो उन्होंने कहा था कि ये पागलों का इलाका है, लुनेटिक असाइलम की संग, उन्होंने संज्ञा दी थी। उसी केरला को गठबंधन सरकारों के दौर में ही बेहतरीन राज्य में कन्वर्ट किया गया।
आज की तारीख में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में केरला न केवल भारत में सर्वोच्च स्थिति रखता है, बल्कि यूरोपियन कंट्रीज से कंपीट करता नजर आता है। दूसरी तरफ लैंड रिफॉर्म से लेकर हेल्थ स्कीम्स, एजुकेशनल रिफॉर्म्स, तमाम स्कीम्स जो चली वो लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट की सरकारों ने किया। आप कर्नाटक, जो बहुत बुरी स्थिति थी राज्य बनने के बाद, कर्नाटक में भी बेहतरीन जो काम जिस समय हुआ, देवराज अर्स का पीरियड आप ले लीजिए, पहले वो कांग्रेस के साथ थे, बाद में क्रांति रंगा उन्होंने बनाई, गठबंधन सरकार थी। लैंड रिफॉर्म्स का सबसे महत्वपूर्ण काम और इंडस्ट्रियलाइजेशन का, औद्योगिकरण का, दोनों जो हुआ देवराज अर्स के पीरियड में, वो सोशलिस्ट टाइप नेता थे, लेकिन उन्होंने बेहतरीन काम किया गठबंधन सरकारों का। तमिलनाडु, तमिलनाडु में भले ही एक पार्टी दो पार्टी की सरकार रही, लेकिन सोशल लेवल पर सामाजिक गठबंधनों की सरकार थी वो, जिसमें दलित, पिछड़े, माइनॉरिटी सब तरह के लोग शामिल थे। वह भी गठबंधन की सरकारें थीं, चाहे वो अन्नादुरई की हो या उसके बाद हो एमजीआर की हो, करुणानिधि की हो, हर सरकारों ने कम से कम, चाहे वो जैसी रहे, उनकी और आलोचना कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने स्टेबलाइज किया समाज को। उन्होंने उथल पुथल वाले समाज में औद्योगिक विकास, कृषि क्षेत्र में विकास किया। और आप देख लीजिए, आप कश्मीर को ही देख लीजिए, कश्मीर में 1953 में जिस सरकार को गिराया था कांग्रेस ने, वो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की सरकार थी। पहली वो सरकार भारत की थी जिसने किसी राज्य में लैंड रिफॉर्म्स लागू किया बगैर कंपनसेशन के, सुखी और समृद्ध बनाया राज्य को। दूसरी सरकार कश्मीर की देख लीजिए, गठबंधन की सरकार जो 2002 में बनी मुफ्ती मोहम्मद सईद की अगुवाई में, कांग्रेस के साथ गठबंधन में। उसी सरकार के कार्यकाल में मैं समझता हूं कि धीरे धीरे स्टेबलाइज होने लगा कश्मीर, आतंकवाद में कमी आई, लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ा, डेमोक्रेटिक जो एस्पिरेशंस लोगों के हैं उसको भी एक तरह से मरहम लगाया गया। तो ये सारी उपलब्धियां जो हैं I mean सरकारों की, केवल लेफ्ट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, यहाँ तक कि जो सेंट्रिस्ट पार्टीज हैं, राइट विंग पार्टीज हैं, उन्होंने भी गठबंधन सरकारों के कार्यकाल में बेहतर काम किया है। तो ये कहना कि गठबंधन की सरकारें भारत के लिए विध्वंसकारी हैं और केवल प्रचंड बहुमत की सरकार से काम चलेगा, मुझे लगता है ये तथ्यतः गलत बात है।
दूसरी बात जो डोभाल साहब की है कि अंदरूनी खतरा ये बाहर के खतरा से ज़्यादा है, ये जो बात कह रहे हैं कि इस वक्त जो वायलेंस नज़र आ रहा है, डिविजन नज़र आ रहा है, इसको जस्टिफाई करने के लिए पेश कर रहे हैं।
पहले तो डोभाल साहब से ये पूछा जाना चाहिए और उनकी सरकार से कि इस समाज में जब आप इस समय देश में राज कर रहे हैं, सबसे अधिक इस समाज में खुराफात किसने पैदा की? जिस वक्त समाज में लगता है कि ठीक ठाक चीज़ें चल रही, अचानक आप कोई ना कोई मुद्दा छेड़ देते हैं, कभी लफ्ज़ जिहाद छोड़ते हैं, कभी आप लिंचिंग का अभियान छेड़ देते हैं, कभी आप मंदिर मस्जिद का मामला छेड़ देते हैं। आप विकास की बात पर आए थे सरकार में, 2014 में आपका नारा विकास था, अब आप विकास का नारा क्यों नहीं दे रहे हैं? अब आप केवल मंदिर मस्जिद क्यों कर रहे हैं? चाहे मंदिर केरल का हो, चाहे मंदिर अयोध्या का हो, ये सारी चीज़ें तो आप कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि विदेशी शक्तियों से ज़्यादा खतरा देश के अंदर है, तो फ्रांस से उनसठ हज़ार करोड़ में आप इतने रफाल विमान क्यों खरीद रहे हैं, वो भी इतने महंगे दर पर और इतने सारे कारपोरेट इन्वॉल्वमेंट के साथ, जिसमें कि आपने भारत सरकार की कंपनियों को आ, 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 को इग्नोर कर दिया। तो अगर बाहर से खतरा नहीं है तो फ्रांस से, रूस से, अमेरिका से, इजराइल से इतने हरबा हथियारों का सिग्नेचर क्यों कर रहे हैं आप एमयू पर, और इतने समझौते क्यों कर रहे हैं भाई? क्यों? कारपोरेट को फायदा पहुंचाने के लिए, कमीशन के लिए? तो ये कहीं से भी जस्टिफाई अपनी बात को नहीं कर पा रहे हैं। और अगर अंदर खतरा है तो अंदर किससे खतरा है? गौरी लंकेश से खतरा है, अखलाक से खतरा है, अजीम से खतरा है, जो अभी मालवीय नगर में दो दिन पहले आठ साल का एक बच्चा मदरसे में मारा गया। किससे खतरा आपको है अंदर? अंदर मुसलमान से खतरा है, किसान से खतरा है, दलित से खतरा है, किससे खतरा है? तो मुझे लगता है कि ये जो बात कह रहे हैं कि बाहर से नहीं अंदर से, ये एक झूठ को छुपाने के लिए बार-बार झूठ बोलने की कलाबाजी कर रहे हैं और ये शर्मनाक है।
धन्यवाद उर्मिलेश हमारे साथ इन विषयों पर चर्चा करने के लिए। अब आपसे बातचीत तो करते ही रहेंगे हर हफ्ते। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगले सप्ताह उर्मिलेश जी से फिर बातचीत करेंगे देश के हालात को लेकर।